अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की रेसिपी में हम बनाएंगे vanilla chocolate cold cake और ये cold cake हम breadcrumbs से बनाएंगे। breadcrumbs आप यूज़ कर कर सकते हैं। इसके अलावा जो ब्रेड के लेफ़्ट ओवर पीसेस होते हैं, ख़ास तौर पे जो ऊपर नीचे के पीसेस होते हैं, वो आमतौर पे घरों में बच जाते हैं और वेस्ट हो जाते हैं, तो उन पीसेस को यूज़ करके भी आप ये केक बना सकते हैं। और ये एक रेसिपी मेरी उन बहनों के लिए स्पेशल है जो झटपट मीठे की तलाश में हैं और बिल्कुल कम खर्च में बनाना चाहती हैं। तो ये रेसिपी आप ज़रूर बना के देखिएगा, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी और बहुत ही झटपट आम तौर पे पाँच सात मिनट में ये बन जाती है। तो अपनी रेसिपी शुरू करने से पहले सबसे ज़रूरी वाला काम कर लेते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकॉन पे ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली अपडेट्स बर वक्त मिल सकें और आप कोई भी यमी और आसान रेसिपी मिस ना कर सकें। तो अब चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ और शुरू करते हैं और देखते हैं कि कितना कम वक्त में और कितना कम खर्च में हमारा ये vanilla chocolate cold cake बन के रेडी होने वाला है। तो चलें मैं आपको बताती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स क्या-क्या यूज़ होने वाले हैं। Vanilla chocolate cold cake के लिए हमें सबसे पहले चाहिए breadcrumbs. Breadcrumbs अगर आप पीसेस में पैमाइश करें तो आठ से दस ब्रेड पीसेस के क्रम्स जो हैं वो होने चाहिए, या अगर आप मेरी तरह प्लेट से पैमाइश करें तो आपके पास एक प्लेट इस तरह, जिस तरह आप वीडियो में देख रहे हैं, इस तरह आपके पास एक प्लेट breadcrumbs की होनी चाहिए। तो इसको हम डालेंगे अपने ब्लेंडर जग में। ब्लेंडर जग में हम इसलिए डालेंगे क्योंकि हम बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें मिक्स करेंगे। क्रम्स के बाद हम इसमें डालेंगे दूध। दूध आपने इतना डालना है कि आपके क्रम्स पूरी तरह से भीग जाएं और गाढ़ा गाढ़ा लिक्विड बन जाए। तो मैं इसमें तकरीबन डाल रही हूँ तीन चौथाई लीटर, यानी तीन बटा चार, तीन पाव दूध मैं इसमें डाल रही हूँ। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, आपके जितने आपके पास क्रम्स हों उस हिसाब से गाढ़ा सा पेस्ट इसका तैयार होना चाहिए। तो हम बाद में चेक कर लेंगे, अगर हमें और ज़रूरत होगी तो थोड़ा सा हम दूध और ऐड कर लेंगे। फ़िलहाल मैं इसमें तीन पाव दूध डाल रही हूँ। इसके अलावा हम इसमें डालेंगे तीन बड़े साइज़ के अंडे। अंडे आपने चेक कर लेने हैं पहले, ख़राब नहीं होने चाहिए, शॉर्टी आपको होनी चाहिए, वरना सारा आपका मिक्सचर ख़राब हो जाएगा। तो हम इसमें डालेंगे तीन अंडे।
इसके बाद जाएगी इसमें चीनी। चीनी मैं इसमें आठ से दस टी स्पून डाल रही हूँ। चीनी आप अपने हिसाब से थोड़ी सी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन दस से बारह चम्मच इससे ज़्यादा मत डालिएगा, इतना बहुत काफ़ी है। इसके अलावा हम इसमें डालेंगे तकरीबन half teaspoon vanilla essence. Vanilla essence इसमें खुशगवार टेस्ट लाने के लिए ज़रूरी है। हाफ़ टी स्पून हमने Vanilla एसेंस डाल दिया। अब हमने ये सारा मिक्सचर जो है ब्लेंड कर लेना है। तो ब्लेंडिंग प्रोसेस मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ, आम सा प्रोसेस है, आपको आता है ज़ाहिर है। ब्लेंड करने के बाद हम इसमें से हाफ़ मिक्सचर जो है अलग बाउल में निकाल लेंगे। हाफ़ मिक्सचर जो हमने अलग से निकाला है, इसमें हम एक चुटकी येलो कलर डालेंगे। ये टेस्ट हम चूँकि Vanilla का बना रहे हैं तो इसमें हम Vanilla का थोड़ा सा येलो कलर लाने के लिए हल्का सा हम येलो कलर लाएंगे, जो कि एक चुटकी से बहुत अच्छी तरह से आ जाएगा। तो एक चुटकी आपने येलो कलर डाल दिया, इसको अच्छी तरह से बीच में मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें देसी घी। देसी घी आपने तीन से चार टेबल स्पून भर के डालना है। इसके बाद हमने इसको पका लेना है। इन सारी चीज़ों को हमने मिक्स कर लिया। अब हम चलते हैं चूल्हे पे और इसको कुक करते हैं। इसको पकाते हुए आपने लो फ्लेम रखना है, ज़्यादा तेज़ नहीं रखना, क्योंकि ये नीचे से लगने लग जाएगा और जलने लग जाएगा। और चम्मच इसमें मुसलसल चलानी है। चम्मच जैसे जैसे आप चलाते जाएंगे और ये पकने की तरफ चलता जाएगा तो ये गाढ़ा होता जाएगा और ये हलवा टाइप शक्ल अख्तियार कर लेगा। और जैसे जैसे ये गाढ़ा होगा, ये किनारा बर्तन का खुद ब खुद छोड़ने लग जाएगा। तो चम्मच आपने मुसलसल चलाते रहना है। हार्डली ये पाँच सात मिनट में पक जाएगा। हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। जिस तरह आप वीडियो में शक्ल देख रहे हैं इसकी, इस तरह का इसका टेक्सचर होना चाहिए, बिल्कुल हलवे की तरह होना चाहिए। और फिर इसको आपने चूल्हे से उतार लेना है। अब हमने जो बाकी हाफ मिक्सचर बचा के रखा था, उसमें हम एक से डेढ़ टेबल स्पून भर के कोको पाउडर या चॉकलेट पाउडर डालेंगे और इसको दोबारा से ब्लेंडर में ब्लेंड कर लेंगे। दूसरा मिक्सचर भी हमारा ब्लेंड हो गया। इसको भी हम अपने बाउल में उलट लेते हैं और अब इसको भी हमने जिस तरह पहले हिस्से को पकाया है इसी तरह पका लेना है। इसमें भी हम तीन से चार टेबल स्पून भर के देसी घी के डालेंगे और फिर हम इसको पकाने की तरफ चलते हैं। सेम प्रोसेस करना है जिस तरह हमने पहले हिस्से को लो फ्लेम पे पकाया है और चम्मच मुसलसल हिलाते रहे हैं, इसको भी इसी तरह हमने पका लेना है। बिल्कुल आपने छोड़ना नहीं है, जैसे ही छोड़ेंगे, चूँकि इसमें अंडे शामिल हैं तो ये नीचे से बहुत जल्दी जलने लग जाएगा।
ये मिक्सचर भी हमारा तकरीबन तैयार हो चुका है। टेक्सचर आप देख रहे हैं, बहुत ही स्मूथ, बहुत ही अच्छे से ये किनारा बर्तन का छोड़ रहा है और अच्छी तरह से पक चुका है। तो इसको भी हम चूल्हे से नीचे उतार लेते हैं, ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब आपने कोई ट्रे ले लेनी है और उसमें आपने बटर पेपर की तह लगा लें या फिर बड़ा सा शॉपिंग बैग जो कि साफ़ सुथरा होना चाहिए, उसको कट करके उसको नीचे बिछा लेना है। जिस तरह आप मेरा बिछाया हुआ देख रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह आपने नीचे बिछा लेना है। और इसके ऊपर हम अपना जो चॉकलेट टेस्ट में हमने मिक्सचर बनाया है, पहले हम इसको उलट देंगे। शीट के ऊपर आपने अच्छी तरह से इसको फैला लेना है। पूरे ट्रे में आपने अच्छी तरह से इसकी लेयर जो है बराबर आनी चाहिए, कहीं से मोटी या पतली नहीं होनी चाहिए। चमचे की मदद से या स्पैचुला ले लीजिए, उसकी मदद से आपने अच्छी तरह से इसको ऊपर से स्मूथ कर लेना है। अब बारी आ गई हमारे वनीला टेस्ट वाले मिक्सचर की। वनीला टेस्ट को आपने ऊपर हल्के हाथ से बिछाना है, चूँकि नीचे वाली तह हमारी पूरी तरह से अभी सेट नहीं हुई है। अगर आप सख्त हाथ लगाएंगे तो ऊपर वाली तह से नीचे वाली तह हट जाएगी, मिक्स हो जाएगी। तो वनीला वाला जो लेयर है, इसको हम तीन चार जगह से पोर करेंगे और फिर हल्के हाथ से इसको छुरी की मदद से ऊपर से फैला देंगे। छुरी की मदद से बहुत आसानी से पूरी ऊपर लेयर आ जाएगी। चमचे की मदद से या चम्मच की मदद से अगर आप करेंगे तो वो बार बार हटता रहेगा, कभी ऊपर वाला हटेगा, कभी नीचे वाला हटेगा। तो छुरी की मदद से ये बहुत स्मूथली ऊपर लेयर जो है आप लगा लेंगे। तो जिस तरह आप मेरी दोनों लेयर लगाई हुई देख रहे हैं, इसी तरह आपने लेयर लगा लेनी है। अब इसको बारी आती है रोल करने की। अब ये जो नीचे हमने प्लास्टिक की शीट बिछाई है, ये हमें बहुत हेल्प देगी। तो आहिस्ता आहिस्ता आपने एक साइड से उठाना शुरू करना है और शीट की मदद से इसको गोल गोल रोल कर देना है। एक रोल करेंगे, फिर आपने शीट हटा लेनी है, फिर थोड़ा सा मज़ीद रोल करना है, जिस तरह आप मुझे करता हुआ देख रहे हैं। इसी तरह ये बहुत आराम से मिक्स हुए बगैर ये रोल बन जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता शीट की मदद से पूरे के पूरे मिक्सचर को आपने गोल गोल रोल की शक्ल दे लेनी है। और ये देखें रोल हमारा बन चुका है। जब आप बनाएंगे तो ये बिल्कुल मुश्किल नहीं है, बड़े आराम से ये रोल हो जाता है। ना आपके हाथ ख़राब होते हैं, ना ही आपकी स्वीट ख़राब होती है। तो शीट की मदद से ये पूरा ऊपर से स्मूथ भी हो जाता है और पूरी तरह रोल भी हो जाता है। अब ये देखिए मैंने इसकी शीट खोल दी है, तब भी इसकी शक्ल बिल्कुल ख़राब नहीं हो रही, लेकिन एहतियातन हम इसको शीट में लपेट के ही फ्रिज में रखेंगे। अगर आपके पास टाइम हो तो आप फ्रिज में भी तीन से चार घंटे रख सकते हैं, कम टाइम हो तो तकरीबन एक से डेढ़ घंटा इसको ज़रूर फ्रीज़र में रखिए। क्योंकि इसका नाम ही cold cake है तो cold cake जो है वो फ्रिज में ही बनता है, ठंडा करके ही बनता है।
अच्छा, इस स्टेज पे मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, इसमें बाज़ दफ़ा बिस्किट मिक्स किए जाते हैं, मैरी बिस्किट आमतौर पे इसमें मिक्स किए जाते हैं। तो लेयर लगाने से पहले आप इसमें बिस्किट भी मिक्स कर सकते हैं। मैंने इसमें बिस्किट मिक्स नहीं किए, इसलिए मिक्स नहीं किए कि ये हमारा रोल जो है ये बिल्कुल स्मूथ बने और बिस्किट की वजह से इसकी शेप ख़राब नहीं हो। तो आप बिस्किट बीच में ऐड करना चाहें तो भी कर सकते हैं, छोटे छोटे तोड़ के छोटे छोटे पीसेस में डालिए तो उससे भी इसकी शक्ल नहीं ख़राब होगी, सेट हो जाएगा। ना डालना चाहें तो ऑप्शनल है, मेरी तरह आप ना डालिए और सिर्फ इसका जो आपने breadcrumbs का मिक्सचर बनाया है इसका रोल बना लीजिए। तो मैं इसको अब रखती हूँ तकरीबन डेढ़ से दो घंटे फ्रीज़र में रखूँगी, उसके बाद मैं निकालूँगी और फिर मैं आपको कट करके इसकी फ़ाइनल शक्ल आपको दिखाती हूँ। Vanilla chocolate cold cake हमारा बन के रेडी हो चुका है। मुझे इसको फ्रीज़र में रखे हुए डेढ़ से दो घंटे गुज़र गए हैं और मैंने जब इसको निकाला है तो ये बहुत अच्छी तरह से सेट हो चुका है और पीसेस की शक्ल में कटने को बिल्कुल रेडी है। तो हम अपनी जो प्लास्टिक शीट ऊपर रैप है उसको हम खोलते हैं और इसको कट करते हैं। देखें ये पूरी तरह से सेट हो चुका है, कहीं से ये बिल्कुल बिखरेगा नहीं। तो एक साइड से हम इसके पीसेस काटना शुरू करेंगे। पीसेस ये बहुत स्मूथली कटेंगे, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। हाँ, अगर आपको लगे कि ये आपकी छुरी के साथ लग रहा है तो हर पीस काटने के बाद छुरी साफ़ कर लीजिए, वरना इसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। बहुत आराम से ये पीसेस कट जाते हैं और बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यमी आपकी स्वीट डिश बन के तैयार होगी। तो मैं पीसेस काटती हूँ और डिश में अरेंज करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना खूबसूरत स्पाइरल बीच में डिज़ाइन बना है, जो हमने दो टेस्ट मिक्स किए हैं, Vanilla और चॉकलेट, और फिर इसको रैप किया है तो ये स्पाइरल सा अंदर डिज़ाइन बन गया है हमारा। और खाने में भी ये दोनों टेस्ट आएंगे तो बहुत ही यमी, बहुत ही मज़े के लगेंगे। तो मैं सारे पीसेस काट के डिश में अरेंज करती हूँ और फिर आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये है जी हमारे cold cake की फ़ाइनल शक्ल। देखें ये डिश में पड़ा हुआ कितना खूबसूरत लग रहा है और खाने में तो ये यमी है ही, और बहुत ही लो कास्ट, बहुत ही कम वक्त में, हार्डली ये मैंने पंद्रह मिनट में पूरी डिश बना के रेडी कर ली है। हाँ, ठंडा करने में थोड़ा सा इसको घंटा डेढ़ घंटा लग सकता है, लेकिन मेकिंग टाइम जो है इसका बिल्कुल दस पंद्रह मिनट ही है। और बहुत ही सस्ते में, बहुत ही कम वक्त में, बच्चों का बहुत ही फेवरेट है। बच्चों को नाश्ते में दें, बच्चों को लंच में दें, शाम की चाय के साथ सर्व करें, मेहमानों की खातिर तवाज़ो करें। हर तरह से ये डिश बहुत ही बेस्ट और बहुत ही मज़ेदार है।
उम्मीद है आपको आज की रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करेंगे और अपने फीडबैक से मुझे आगाह करेंगे। मिलते हैं इंशाल्लाह किसी नेक्स्ट यमी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।